झींगा। ये झींगा है। ये मृत अवशेषों को खाकर जीता है। ये नदी और सागर दोनों जगह रहता है। करकट। ये है करकट। ये झींगे से बड़ा होता है। ये सागर में रहता है। केकड़ा। ये है केकड़ा। सागर तल पर ये झुंड में रहते हैं। हमेशा खाने की खोज में रहने वाले ये जीव ज़्यादातर अन्य बड़ी मछलियों का शिकार बनते हैं। ऑक्टोपस। ये है ऑक्टोपस। इसके आठ हाथ होते हैं। अपने हाथों से ये अपने शिकार को पकड़ता है। विशाल समुद्र फेनी। ये विशाल समुद्र फेनी है। ये गहरे सागर में रहता है। इसकी आँखें किसी भी सजीव से बड़ी होती हैं। स्पर्म व्हेल मछली अक्सर इसका शिकार करती है। सीप। ये है सीप। ये दो खोल वाले छोटे प्राणी होते हैं। खाने के समय वे खोल खोलते हैं और शत्रु करीब आने पर खोल बंद कर लेते हैं। तारा मछली। ये है तारा मछली। ये पाँच हाथों वाली तारा सदृश अपृष्ठवंशी मछली है। ये अपने हाथों का उपयोग करके सीप का खोल खोल कर अंदर का मांस खाती है। जेलीफिश। ये है जेलीफिश। ये समुंदर में रहती है। ये छाते के आकार की होती है। कभी-कभी ये समुंदर के किनारे दिखाई देती है, पर इसके दंड जहरीले होते हैं, इसलिए इन्हें कभी छूना नहीं चाहिए। मूँगा। ये है मूँगा। दिखने में ये समुद्री वनस्पति जैसी ही है, परंतु असल में ये छोटे समुद्री जीव हैं जो झुंड बनाकर बस्ती में रहते हैं। इन्हें भी जहरीले दंड होते हैं, इसलिए इन्हें भी छूना नहीं चाहिए। समुद्री साही। ये है समुद्री साही। ये तारा मछली के जाति की है। इसका शरीर कांटों वाले गेंद की तरह होता है।